Hello everyone, welcome back to our YouTube channel diploma world. तो हम आज की इस वीडियो में स्क्रूटनी और री इवोल्यूशन के बारे में बहुत सारी बातें करने वाले हैं। हम आपको जितने भी बच्चों के जो मन में सवाल आ रहे हैं, तो आज की ये वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी, लेकिन इस वीडियो में हम सारी चीज़ें बताएंगे कि फॉर्म कब से आएंगे, कैसे फॉर्म भरोगे और कौन-कौन सा आप फॉर्म भर सकते हो तब आपकी बैक निकल सकती है। तो सारी चीज़ों के इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो में आप एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरे सभी यूपीबीटी के जितने भी स्टूडेंट जो हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। तो स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन में किस में से नंबर बढ़ेगा, तो बात करते हैं। बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल अक्सर रहता है कि भैया हम कौन सा फॉर्म भरें जिसमें हमारी बैक निकलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं। देखो, मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, जो स्टूडेंट्स पास है, जैसे बहुत से होता है कि कोई भी फॉर एग्जांपल जैसे कोई भी बच्चा पेपर दे के आया है, ठीक है, अब उसने पेपर में पचास नंबर का, पचास में से चालीस नंबर का करा, अब लेकिन जब उसका रिजल्ट आया तो उसमें उसके तीस नंबर आए, तो बच्चा सोचेगा कि दस नंबर मेरे काट लिए गए हैं यार, मतलब दस नंबर मेरे कट गए हैं, मैं रीचेक करवाऊंगा अपनी कॉपी या दोबारा रीचेक कराऊंगा, शायद मेरे नंबर बढ़ जाएं। तो ऐसा स्टूडेंट जो ऑलरेडी पास है और अगर वो ये सोच रहा है कि मैं रीचेक या स्क्रूटनी का फॉर्म डलवा के अपने मार्क्स बढ़वा सकता हूँ, मैंने इतने का नहीं इतने का किया था, तो भाई मेरी आपसे एक विनती है, आप ऐसा ना करें। कभी-कभी मैंने बहुत सारे केसेस में देखा, मैंने इवन अपने केसेस में, अपने जब मैं पढ़ता था तब मैंने खुद देखा था अपने एक दोस्त के साथ होता हुआ कि जब उसके मार्क्स, उसके मार्क्स आए थे थर्टी टू, बत्तीस नंबर आए थे पचास में से, ठीक है, लेकिन उसने फॉर्म भरवाया तो उसमें उसके बत्तीस में से सिर्फ सत्रह रह गए। तो चांस है, चांस है कि आपके मार्क्स घट सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि आप, मतलब ज़रूरी थोड़ी है कि एग्जामिनर ने, क्या पता एग्जामिनर ने उसमें से खींच खाच करके आपको पाँच छः नंबर ज़्यादा दे दिए हो। जब रीचेक कराओगे तो दूसरा एग्जामिनर चेक करेगा, वो थोड़ी हार्ड चेक करेगा, जब हार्ड चेक करेगा तो उसमें आप हो सकता है कम भी हो सकते हैं। तो भाई जितने आपको मिले हैं आप उतने रहने देना, आप उसमें बिल्कुल भी ट्राई ना करना कि आप उसमें फॉर्म भरवा के अपने मार्क्स बढ़वा सको, ठीक है। अब बात आती है कि दो तरीके के फॉर्म होते हैं, एक होता है स्क्रूटनी और एक होता है री इवोल्यूशन। तो बहुत सारे बच्चे ये कंफ्यूज रहते हैं कि भैया दोनों में से हम कौन सा फॉर्म भरें, कौन सा सही रहता है। देखो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, स्क्रूटनी की जो फीस होती है वो कम होती है, स्क्रूटनी की फीस पचास रुपये होती है I think, और रिवोल्यूशन की फीस डेढ़ सौ रुपये, दो सब्जेक्ट्स के दो सौ और तीन सब्जेक्ट्स के भी दो सौ शायद ऐसे होती है, ठीक है। शायद अब बढ़ गई हो तो इतना मेरे को कंफर्म नहीं है, आप एक बार इसको जब फॉर्म आएंगे जब मतलब तो आप पता चल जाएगा, आप एक बार क्लियर कर लेना, ठीक है। तो देखो स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन में ये अंतर होता है कि स्क्रूटनी का क्या होता है, स्क्रूटनी में आपके जो मार्क्स होते हैं उनको सिर्फ रिकाउंट किया जाता है, मतलब जो आपके कॉपी चेक हुई है, ठीक है, आपकी कॉपी चेक में जैसे एक पहले क्वेश्चन में दो नंबर मिल गए, दूसरे में दो नंबर मिल गए, सिर्फ मार्क्स की काउंटिंग होती है, चेक किए गए मार्क्स की काउंटिंग होती है कि मार्क्स गिनने में तो डिफरेंस नहीं हुआ है, गिनने में तो दिक्कत नहीं हुई है, तो ये होता है स्क्रूटनी। रिवोल्यूशन क्या होता है, रिवोल्यूशन होता है आपकी जो कॉपी होती है उसका पूरा पुनर्मूल्यांकन हो, मतलब पुनः मूल्यांकन, दोबारा चेकिंग, तो वो होती है री इवोल्यूशन।
स्क्रूटनी के केस में सिर्फ मार्क्स को काउंट किया जाता है, रिवोल्यूशन के केस में आपके मार्क्स को चेक भी किया, मतलब कॉपी चेक करके दोबारा से कॉपी चेक की जाती है, मतलब सिंपल वर्ड में समझो। अब देखो स्क्रूटनी में क्या होता है, स्क्रूटनी में बहुत कम चांसेस होते हैं जिसमें मार्क्स बढ़ सके या आपकी बैक निकल सकती है। रिवोल्यूशन में थोड़ा चांस होते हैं जिसमें से आपकी बैक्स निकल सकती है, ठीक है। तो देखो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं भैया हम कौन सा फॉर्म भरें, तो मेरा मानना है कि अगर आपके तेरह नंबर, मतलब अगर देखो अगर आपका पहले तो मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर आपके दस नंबर से कम है, ठीक है, अगर आपके दस नंबर से कम है तो मेरा ये मानना है कि आप फॉर्म नहीं भरवाओ कोई सा भी, ठीक है। क्योंकि देखो अगर मतलब इसमें एक चीज़ और भी आती है, जैसे कि मान लो किसी बच्चे के दस नंबर आए, मतलब दस सात नंबर आए मान लो, ठीक है, और उसने जेन्युइन में उसको देखो हर बच्चे को पता होता है, हर स्टूडेंट को पता होता है कि मैंने एग्ज़ाम कैसा किया है, मेरे जो एग्ज़ाम्स के जो मार्क्स आए हैं वो एकदम सही हैं या गलत हैं, अंदर ही अंदर अंदर उस बच्चे को ज़रूर पता होता है, भले ही वो बोले बाहर अपने टीचर पेरेंट्स के सामने, टीचर्स के सामने कि भाई मैंने एग्ज़ाम अच्छा किया लेकिन मेरे मार्क्स फिर भी कम आए। अगर देखो आपको जेन्युइन में पता है, रियल में फीलिंग आ रही है कि आपके मार्क्स ज़्यादा होने चाहिए, तो आप उस ज़रूर फॉर्म भरें, ठीक है। और अगर आपने जेन्युइन में ही पेपर सही नहीं किया है और मार्क्स आपके पाँच या चार, तीन या चार हैं या पाँच हैं, तो आप सिर्फ वेस्ट करोगे अपने पैसे, उस कंडीशन में आपकी कोई बैक क्लियर नहीं होगी। हाँ, अगर आप सब में ऑल क्लियर हो और किसी एक सब्जेक्ट में अगर तीन नंबर है मान लो, या तीन है या चार है, तो ज़रूर भरें, ठीक है, समझ रहे हो। अगर चार मान लो, मैं ये उनके लिए बोल रहा हूँ ना भरें कि जिनकी चार बैक है, किसी में तीन नंबर है, किसी में दो नंबर है, किसी में एक नंबर है, किसी में चार नंबर है, तो उसमें भरोगे चारों में तो चारों में से एक आधी निकल पाएगी, तीन में नहीं निकलेगी, फिर भी आपको बैक देनी है, है नहीं है। तो जेन्युइन जब आप चार सब्जेक्ट में फेल हो तो फिर एक में पास हो, होके क्या कर लोगे, तो पैसे वेस्ट करोगे, इससे अच्छा तो फॉर्म ना भर के अपनी तैयारी करो, ठीक है। आप समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो अगर आप सब में क्लियर हो, किसी एक सब्जेक्ट में अगर मान लो आपका एक ही नंबर है तो तब भी भर दो आप, भाई क्लियर है सब में एक नंबर आया तो भरने में कोई दिक्कत थोड़ी है, दो तीन सौ रुपये या सौ रुपये जो भी खर्च होंगे, ठीक है, तो आप फॉर्म भरें। स्क्रूटनी रिवोल्यूशन के फॉर्म आपके पाँच तारीख को आ जाएंगे, नोटिस आ चुका है, पाँच तारीख से दस तारीख के तक बीच में, मतलब पाँच से दस के बीच में फॉर्म भरे जाएंगे। फॉर्म जैसे ही आएंगे वैसे मैं आपको अपडेट कर दूंगा। नीचे मैंने अपने टेलीग्राम चैनल को लिंक दे रखा है, वहाँ से आके आप टेलीग्राम चैनल को भी वहाँ ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो यही मेरा कहना था कि स्क्रूटनी रिवोल्यूशन में से रिवोल्यूशन में ही नंबर बढ़ता है, स्क्रूटनी में नंबर नहीं बढ़ता, तो आप रिवोल्यूशन भरो। अगर आपको स्क्रूटनी रिवोल्यूशन में से किसी के बारे में अगर और जानना है तो नीचे ना मैंने अपना Instgram अकाउंट का लिंक दे रखा है, वहाँ से आके आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो Instgram अकाउंट पे मेरे। आ, मैं आपको वहाँ पे पर्सनली मैसेज करके आपकी, आपके मन में जो भी सवाल है वो क्लियर कर दूंगा वहाँ पे, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय।